हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से वेलकम है और आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे प्लांट्स के बारे में जो आप बालकनी में लगा सकते हैं। और ये सभी जो प्लांट्स मैं आपको दिखा रहा हूँ ये बहुत अच्छे तरीके से आपके घर में टिकेंगे और साथ के साथ कुछ टिप्स भी दूंगा, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप न्यू बालकनी सेटअप करना चाहते हो या Indoor Plants लगाना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। और इसमें सभी प्लांट्स जो हैं मैं जो सबसे बढ़िया मानता हूँ पौधे उनके बारे में मैं बताऊँगा। सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हो हमारे पास है रबड़ प्लांट। जो रबड़ प्लांट है दोस्तों ये one of the best air purifying plant भी है और इसके जो पत्तों में वेरिएशन रहती है इसके लिए इसको ज़्यादा लगाया जाता है। आप देख सकते हो आपको प्योर ब्लैक कलर भी मिल सकता है, चार से पाँच कलर की जो वेरिएशन नॉर्मली आपको नर्सरी से मिलेगी। और इनको दोस्तों ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट चाहिए। जैसे अगर आप बालकनी में रखोगे तो याद रखें कि इसके ऊपर डायरेक्ट धूप नहीं पड़नी चाहिए, पर बिल्कुल अच्छे तरीके से वहाँ पे जो इनडायरेक्ट लाइट आनी चाहिए। जो इसके लीव्स हैं अच्छे तरीके से बढ़ेंगे अगर आप इनके ऊपर जो रोज़ सुबह सुबह मिस्टिंग करेंगे ठंडे पानी की, उसके साथ ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहते हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला प्लांट है इसका नाम है क्रॉटन। क्रॉटन दोस्तों बहुत ही नॉर्मल और जाना माना पौधा है और इसमें बहुत सारी वैरायटीज़ आ जाती हैं। मेरे पास एप्पल क्रॉटन है और कुछ जो बेंगलोरी क्रॉटन जिसको हम बोल देते हैं वो भी है मेरे पास। इनको दोस्तों केयर करने के लिए मैं कुछ ज़्यादा खास नहीं करता हूँ, वही मैंने आपको बताया है। जो Indoor Plants हैं इनको मिस्टिंग अच्छी लगती है, जो ह्यूमिडिटी रहती है, ह्यूमिड एनवायरनमेंट रहता है, इनके लिए बहुत बेनिफिशियल रहता है। तो सुबह सुबह ठंडे पानी की मिस्टिंग दो दिन में एक बार आपको करनी चाहिए। और फर्टिलाइज़र के लिए एन पी के नाइनटीन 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 बहुत अच्छी रहती है। क्रॉटन को दोस्तों इनडायरेक्ट लाइट में ही रखना चाहिए। अगर आप ब्राइट लाइट में रखोगे इसके जो वेरिएशन है बढ़िया तरीके से कलर है नहीं आएगा और आपका पौधा थोड़ा सा फेड लगेगा, इसीलिए। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है फाइलोडेंड्रन। फाइलोडेंड्रन को दोस्तों बहुत सारे लोग लगाना नहीं चाहते हैं क्योंकि उनको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा एक तरह का डिफ़िकल्ट प्लांट है, पर ये सिर्फ देखने को लगता है, जब आप इसको लेकर आओगे तो ये बहुत ही आसानी से लग जाता है। कुछ इसकी वैरायटीज़ हैं जो अच्छे से चल जाती हैं हमारे यहाँ पे, जैसे ये इम्पेरियल ग्रीन है या फिर इसको ग्रीन कार्डिनल भी बोला जाता है। इसके जो बड़े बड़े पत्ते आते हैं। और इस फाइलोडेंड्रन को दोस्तों जब भी आप लगाएँ तो हमेशा याद रखें मिक्सचर हमेशा लाइट वेट होना चाहिए। और इसकी जो एरियल रूट्स निकलती हैं इनको एरॉइड्स की फैमिली में से जाना जाता है, इसलिए मॉस्टिक भी अगर आप लगा देंगे तो ये बहुत अच्छे तरीके से आपके घर में टिकेंगे। वही बात है, मिस्टिंग इनको भी बहुत पसंद है। और इसके साथ ही दोस्तों हमारा अगला पौधा है, इसका नाम है डाइफनबेकिया। डाइफनबेकिया बहुत अच्छा एक आप कह सकते हैं प्लांट है जिसको आप इंडोर रख सकते हो। इसमें बहुत सारी वेरिएशंस आ जाती हैं और मुझे लगता है कि सभी जगह नर्सरी में मिल जाता है। जो आप राइट साइड पे देख सकते हो ये वैरायटी बहुत ज़्यादा कॉमन है, पर साथ वाली आपको कभी-कभी नर्सरी में मिल सकती है, पर इतनी ज़्यादा भी ये रेयर नहीं है। और दोस्तों जो हमारा डाइफनबेकिया का पौधा है सबसे ज़्यादा मुश्किल इसको संभालने में तब आती है जब ज़्यादा टेम्परेचर एक्सट्रीम चला जाता है, चाहे वो गर्मी हो चाहे वो सर्दी हो। और इसीलिए दोस्तों अगर आपके यहाँ पे ज़्यादा गर्मी है तो इसको गर्मी से बचाएं और आप इसको शेड में रख दीजिए। अगर ज़्यादा सर्दी है तो इसके ऊपर कोई आप शीट लगा सकते हैं, पॉली शीट, इसके साथ कोरा इसके ऊपर ना पड़े।
तो हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है डाइफनबेकिया के बाद ये है ड्रेसिना। ड्रेसिना में दोस्तों बहुत सारी वैरायटीज़ आ जाती हैं, पर कुछ ऐसी वैरायटीज़ हैं जिनकी वेरिएशन बहुत बढ़िया रहती है, कलर्स रहते हैं ज़्यादा अच्छे, और इसीलिए इनको आप ज़रूर लेकर आएँ। थोड़े से ये गर्मी के साथ गर्मी तो झेल जाते हैं, जैसे सेमी शेड एरिया में रखोगे। अगर सर्दी की बात करें, इनको भी आपने एक छत के नीचे रखना है, कोरा नहीं पड़ने देना है, नहीं तो इसकी जो पत्तियाँ हैं वो ब्राउन होना शुरू हो जाती हैं और साथ के साथ पौधे की जो आसपास वाला जो प्लांट का बिल्कुल जो हेल्थ है ख़राब हो जाता है। इनको भी एनपीके बहुत पसंद है, इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें तो बहुत बढ़िया तरीके से ये चलेंगे। और ये आ जाते हैं दोस्तों एग्लोनेमास। एग्लोनेमास दोस्तों मैं आपको बताऊंगा इसमें बहुत सारी वैरायटीज़ आ जाती हैं जिनमें ग्रीन कलर ज़्यादा होता है, वो ज़्यादातर हार्डी रहती हैं। जैसे आप ये देख सकते हो इसमें ग्रीन कलर कम है, इसीलिए ये थोड़ी सी जो वैरायटी है ये इजी नहीं है केयर करने के लिए। अगर मैं बताऊं विंटर में ये काफ़ी बार रॉट होना शुरू हो जाती है। पीछे आप जो दो पौधे देख रहे हो ये थोड़े से ग्रीन कलर में हैं, या फिर आप लिपस्टिक एग्लोनेमा देख सकते हो, या फिर जो चाइनीज़ एवरग्रीन होते हैं, अगर आप बिगिनर हो तो आप वैसी वैरायटीज़ लें। एग्लोनेमास बहुत आसानी से लग जाते हैं। अगर आप ह्यूमिडिटी जहाँ पे बहुत अच्छी रहती है, जैसे नॉर्थ ईस्ट साइड या फिर मुंबई महाराष्ट्र साइड, तो वहाँ पे ये पौधे अच्छे से चलते हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है मॉन्स्टेरा। मॉन्स्टेरा भी बहुत अच्छा प्लांट है और ये आजकल बहुत ज़्यादा जो फेमस प्लांट है, क्योंकि इसमें जो कट रहते हैं पत्तों में, इसके लिए इसको बहुत सारे लोग खरीदते हैं और इंडोर के लिए सबसे ज़्यादा बड़ी प्रेफरेंस आजकल ये बनी हुई है। और जब भी आप नर्सरी में जाओगे, अगर नर्सरी वाले को पता होगा कि इतना फेमस प्लांट है तो आपको 200 का प्लांट भी 600 में मिलेगा। तो हमेशा देखें जो आपको इतना साइज़ जो प्लांट है ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा 250 का मिलना चाहिए। और इसका जो दोस्तों प्लांट रहता है ये भी एक अरॉयड फैमिली से, इसकी भी जो एरियल रूट्स निकलती हैं, इसके लिए मॉस्टिक अगर आपके पास है इसके साथ लगा दें तो बहुत बेनिफिशियल रहेगा। और जितनी ज़्यादा इसको ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट मिलेगी उतने ज़्यादा इसके पत्तों में कट्स ज़्यादा होंगे। मेरे यहाँ पे लाइट कम आती है इसलिए कट्स इसमें कम है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है सिंगोनियम। सिंगोनियम ये दोस्तों बहुत अच्छा एक टेबल टॉप प्लांट आप कह सकते हो। वैसे इसमें जो वैरायटीज़ आती हैं टेबल टॉप के लिए जो ड्वार्फ रहती हैं, पर ये सेमी ड्वार्फ हैं, ज़्यादा ये ड्वार्फ नहीं होती हैं। इनको आप नॉर्मली लगा सकते हो या फिर कोई कॉर्नर आपने अच्छे तरीके से डेकोर करना है उसके लिए भी अच्छे तरह से आप लगा सकते हैं। मैं कहूँगा बहुत ही हार्डी प्लांट्स हैं, आप कोई जगह पर भी रहते हैं इंडिया में ये बहुत अच्छे से चलते हैं। ज़्यादा ठंड में ये डोरमेंसी पीरियड में जाते हैं, वैसे तो ये पूरी गर्मी भी झेल जाते हैं। इनडायरेक्ट लाइट में रखिएगा और रोज़ के रोज़ इसके ऊपर सुबह मिस्टिंग होनी चाहिए। मैं इंडोर प्लांट हर एक के ऊपर ठंडे पानी की जो मिस्टिंग सुबह सुबह ज़रूर करता हूँ, इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी कंटिन्यू रहती है। तो आपको भी मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप रोज़ के रोज़ करें। तो ये दोस्तों कुछ प्लांट्स थे, सिर्फ मैंने 7 से 8 ही प्लांट्स दिखाए हैं, क्योंकि पहले आप इनसे शुरुआत करेंगे तभी हम मैं दूसरी वीडियो बनाऊंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अगर आपको कोई और क्वेश्चन है रिगार्डिंग एनी प्लांट आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। Thank you for watching and please please do subscribe my YouTube channel.
और हमारे
फेसबुक के पेज को भी आप जाके लाइक कर सकते हो, Garden Villa के नाम से हमारा जो पेज है। Thank you.